तो आज हम चर्चा करेंगे जगन्नाथ जी के बड़े सारे लीलाओं की जो उनके भक्तों के साथ हुई हैं। जगन्नाथ जी अपनी एक्टिव लीलाएं करते हैं अपने विभिन्न भक्तों के साथ। तो ये लीलाएं अनंत हैं, हरि अनंत हरि कथा, बट उसमें से कुछ जो समय हमें मिला है उसमें हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो एक बार जयपुर के राजा थे राजा मान सिंह, जयपुर के राजा थे राजा जय सिंह। तो जय सिंह की पत्नी थी, रानी थी। तो उनको पता लगा कि यहाँ पे उड़ीसा में एक मंदिर है जहाँ स्वयं कलयुग के अवतार, कलयुग के इष्ट श्री जगन्नाथ स्वामी विराजमान हैं। तो उनको उड़ीसा के राजा ने न्योता दिया कि आप आइए, उड़ीसा में आइए और उड़ीसा में जगन्नाथपुरी में आइए। तो यहाँ पे आए। तो यहाँ पे रानी को पता लगा कि ये जो जगन्नाथ जी हैं इनके लिए स्वयं लक्ष्मी देवी कुकिंग करती हैं इनकी किचन में। कितने भी लोग आ जाए जगन्नाथपुरी में कोई भूखा नहीं जाता है। तो साक्षात लक्ष्मी अपने हाथों से बड़े सारे भोग बनाती हैं ठाकुर जी के लिए। तो जो पत्नी थी राजा की, रानी चंद्रावती, ये सुन के बड़ी ही आकर्षित हो गई जगन्नाथ जी के प्रति और उनसे प्रार्थना करती हैं कि हे जगन्नाथ जी, आप मुझे एक उपहार दे दो। क्या उपहार दे दो? मुझे एक पुत्री दे दो, और वो पुत्री केवल और केवल मैं आपकी सेवा में उसको लगाऊंगी, कोई मेरा और औचित्य नहीं है। मुझे एक, एक संतान चाहिए पुत्री के रूप में, ताकि वो आपकी सेविका बने। तो फिर वो राजा रानी वापस जाते हैं, जयपुर जाते हैं और वहाँ जाके संतानोत्पत्ति होती है रानी को, एक पुत्री आती है और इसका नाम रखा जाता है विष्णु प्रिया। तो बचपन से ही भक्त है, बड़े अच्छे संस्कार उसको मिले हैं, जगन्नाथ जी की सेवा करती है, पूजा अर्चना करती है, शास्त्रों का अध्ययन करती थी। और फिर थोड़ी जब बड़ी हो गई तो एक दिन रानी बीमार हो गई, उसकी जो माँ है, और बहुत ही बेड रिटर्न हो गई, कुछ कर नहीं पा रही है, बोल नहीं पा रही है। तो विष्णु प्रिया, विष्णु प्रिया बड़ी परेशान है, क्या करेगी परेशानी में, अपने ठाकुर को याद करेगी। उसी समय देखा कि, अ, कुछ आवाज़ें आ रही हैं महल के बाहर। तो सारे सेवक गए बाहर देखने के लिए। तो आके विष्णु प्रिय को बताते हैं कि एक सन्यासी आया है जगन्नाथपुरी से और वो गीत गा रहा है जगन्नाथ जी की प्रसन्नता में, उनके ग्लोरिफिकेशन में। तो विष्णुप्रिया बोलते हैं कि आइए उसको बुला के लाइए मेरे पास। तो उसको, उसको स्वागत करती हैं और फिर बताती हैं कि मेरी माता बहुत परेशान है, जगन्नाथ जी की कृपा पात्र हैं। तो पुजारी वो सन्यासी क्या करता है, जगन्नाथ जी का महाप्रसाद निकालता है और महाप्रसाद जैसे ही खिलाती है विष्णुप्रिया, रानी तुरंत ठीक हो जाती है। अब थोड़े समय बाद एक पुजारी आता है ज-, जयपुर में, जगन्नाथ जी का पुजारी है।
तो राजा और रानी अब स्वस्थ हो चुके हैं, रानी स्वस्थ हो चुकी है, तो राजा भी बड़ा खुश है। तो उसको लगा कि मुझे कुछ उपहार देना चाहिए। तो राजा और रानी मिलके उस पंडे को बड़े सारे उपहार देते हैं। अब विष्णुप्रिया को लगता है कि मुझे भी कुछ देना चाहिए, क्योंकि मेरा ही आग्रह था सन्यासी को, तो उन्होंने प्रसाद दिया तो मेरी मैया ठीक हो गई, तो मुझे भी कुछ उपहार देना चाहिए। तो क्या करती है, एक बक्से में एक उपहार दे देती है और पुजारी को बोलती है कि ये मेरे जगन्नाथ जी के लिए उपहार है, आप उनको दे दीजिएगा। तो पुजारी जब पहुंचता है वापस जगन्नाथपुरी में, तो जो अपने लिए उसको उपहार मिले थे वो तो रख लेता है, बाकी अब जगन्नाथ जी का भी खोल के देखता है इसमें देखूं क्या है। और जब खोलता है पुजारी तो उसमें क्या है, एक कागज का टुकड़ा है। बोले ये, ये जगन्नाथ जी के लिए उपहार है, फेंक देता है। अभी puri के जो परिधि है उसमें प्रवेश नहीं किया, बाहर ही फेंक देता है। और फिर पूजा करने जाता है तो रात को जगन्नाथ जी उसके सपने में आते हैं। बोले बड़े बड़े बेशरम इंसान है तू, है ना, मेरे तेरे लिए गिफ्ट मिले तूने रख लिए और मेरे लिए गिफ्ट मिला तूने फेंक दिया। मेरे भक्त ने मेरे लिए उपहार भेजा है और ये देख, ये लॉकेट में डाल के रखा है, तूने तो वहां बाहर फेंक दिया, बट वो उपहार मैंने अपने लॉकेट में डाल के वो कागज का टुकड़ा रखा है। फिर जगन्नाथ जी पढ़ के सुनाते हैं क्या है उस कागज के टुकड़े में, क्या लिखा है, क्या लिखा था उसमें। तो विष्णुप्रिया ने लिखा है, रत्नाकरस्तव गृहं गृहिणीं च लक्ष्मी किम देयमस्ति भवते पुरुषोत्तमाय। तो पुरुष, वो विष्णुप्रिया बोलती हैं कि बेशक मैं राजकुमारी हूं, मगर मैं क्या दे सकती हूं आपको। स्वयं साक्षात लक्ष्मी आपकी पत्नी है, आपकी भार्या है, सारे जो जगत के ऐश्वर्य हैं आपके चरणों में वास करते हैं। ऐश्वर्यस्य समागरस्य वीर्यस्य यशसा श्रिया ज्ञान वैराग्यो चैव शरणं भग इतिंगना। तो इन ऐश्वर्यों से मैं आपको प्रसन्न नहीं कर सकती हूं। जन्मैश्वर्य श्रुतिषि भी हिदमाना मदपुमान नैवर्ती अभिता तुम वै त्वाम किंचन गोचरा। किसी को लगता है कि मेरा बड़ा सुंदर घर में जन्म हुआ है, बड़ा ही ऐश्वर्यशाली घर है, तो ये कोई रीजन नहीं है कि आपको भगवान की कृपा मिल जाएगी। किसी का घर को बड़ी धनवान परिवार में हुआ है, इसका मतलब नहीं है कि आपको भगवान स्वीकार कर लेंगे। आपके पास बड़ी सारी विद्या है, बहुत इंटेलिजेंट है आप, बड़ी सारी उपाधियां हैं, डिग्रियां आपके पास, इसका भी मतलब नहीं है कि आपको भगवान अपना मान लेंगे। अगर भगवान का अपना बनना है तो क्या करना पड़ेगा? तो हम अकिंचन गोचरा, जो अपने आप को पूर्ण एग्जॉस्टेड मानता है इस भौतिक संसार में कि ये भौतिक संसार मेरे लिए है नहीं, मैं त्रस्त हो चुका हूं इससे ना, यहाँ के सारे ऐश्वर्य सब निष्फल है, सब निरर्थक है, इसका कोई उपयोग नहीं है। ऐसा व्यक्ति जो फुली एग्जॉस्टेड है भौतिक संसार से, ऐसे व्यक्ति को भगवान स्वीकार करते हैं। जिसको अभी भी लगता है कि नहीं अभी भी कुछ मजा है इसमें, थोड़ा चख लूं, गन्ने के जूस को थोड़ा सा और निचोड़ लूं, इसमें हल्का सा भी रस है, तो ऐसे व्यक्ति कभी भगवान के कृपा पात्र, कृपा पात्र नहीं बन सकता। जैसे चिंगम खाते हैं ना, तो चिंगम में शुरू में बड़ा मजा आता है, मगर कई बार वो चबाते चबाते भूल जाते हैं कि हमारे मुंह में चिंगम है। आधे घंटे बाद पता लगता है कि चिंगम चबा रहे हैं, अब, अब उसमें कोई रस नहीं है, मगर दांत और दर्द हो गए। कई बार सिर भी बड़ा भारी हो जाता है क्योंकि बार बार आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, उसमें कोई रस नहीं है। पुनः पुनः चर्वित चरुणानाम, बार बार चबे होकर चबा रहे हैं, यही भौतिक संसार है। एक ही चीज को बार बार करते जा रहे हैं, अब उसमें जो थोड़ा बहुत रस था वो खत्म हो गया, अब वो नीरस है। तो ऐसे व्यक्ति जो इसको साक्षात्कार कर लेता है कि भौतिक जगत में कोई आनंद नहीं है, ये दुखालय है, ऐसे व्यक्ति को भगवान स्वीकार करते हैं। तो फिर वो विष्णु प्रिया बोलते हैं कि मैं क्या दे सकती हूँ आपको, मगर हाँ एक चीज आपके पास नहीं है, वो आप भूल गए थे। जब आप वृंदावन से द्वारका गए थे तो एक चीज आप भूल के चले गए, वो है अपना मन। अब वो आप वृंदावन में छोड़ के चले गए। किनके पास? वृंदावनवासी जत वैष्णव, इन वृंदावन वासियों के पास आप अपना मन छोड़ के चले गए, अपना दिल छोड़ के चले गए। तो मैं क्या दे रही हूँ आपको? अपना मन दे रही हूँ। आपके पास तो नहीं है, आप मेरा मन ले लीजिए। तो ये उपहार मैं आपको देना चाहती हूँ। तो वो छोटी सी कागज की पर्ची में विष्णु प्रिया ने ये महान धन दिया था, जिससे जगन्नाथ जी आकर्षित हो गए और उसको अपनी लॉकेट में लगा के रखे हैं। तो <clears throat> जगन्नाथ जी बोलते हैं कि अरे कितने महान हैं आप, है ना, अपना सर्वस्व आप मुझे अपना दे रहे हैं, आप मुझे दे रहे हैं। तो देखिए भगवान भी हमसे यही चाहते हैं। क्या चाहते हैं? हमारा धन नहीं चाहते हैं, हमारे ऐश्वर्य नहीं चाहते, हमारा भोग नहीं चाहते, क्या चाहते हैं? हमारा मन। इसलिए गीता में बोलते हैं ना, मन मना भव मद भक्तो मदयाजी माम नमस्कुरु। मन मना, अपना मन दे दो। सबसे पहले मन मांग रहे हैं, टॉप मोस्ट चीज है। उसके बाद फिर बड़े सारे और आपको ऑल्टरनेटिव्स दे रहे हैं। मन नहीं दे सकते तो मेरे भक्त बन जाओ, भक्त नहीं बन सकते तो, आ, मुझे प्रणाम कर दो। तो अलग अलग ऑल्टरनेटिव दे रहे हैं, मगर सबसे पहले क्या मांग रहे हैं? मुझे अपना मन दे दो, मन मना भव। तो ठाकुर जी मन मांगते हैं, हमारा दिल मांगते हैं। तो प्रॉब्लम अगर ये है कि ये जो दिल है हमने किसी और को दे दिया है, दिल तो कहीं और लगा लिया है, तो ठाकुर जी में लगता नहीं है।
मगर भगवान को हमारा मन चाहिए, हमारा हृदय चाहिए। देखिए कितने दुस्साहसी हम, है ना, गाना गाते हैं हम लोग, दिल दे दिया है जान भी देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। सोचिए जिसको दगा करके आए हैं, भगवान को दगा करके आए हैं, उसके सामने बोलते हैं दिल दे दिया है, ना, उसी को दगा करके आए हैं। मगर भगवान को हमारा हृदय चाहिए, कुछ और नहीं चाहिए, वो किसी और चीज़ से आकर्षित होते नहीं है। तो देखिए जहां मन जाएगा वहीं पे तन जाएगा, वहीं पे धन जाएगा। तो कृष्णा इज ना टॉप मोस्ट चीटर, बोले मुझे आपका धन नहीं चाहिए, मुझे आपका तन नहीं चाहिए, क्या दे दो, मन दे दो, क्योंकि जहां मन है वहीं सब चीज़ें फ्लो करेंगे। तो भगवान इस प्रकार हमें अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं। तो मन पे अगर हमने अपना मन का कांटा भगवान के ऊपर लगा दिया तो निश्चित है कि हमारा बेड़ा पार है। तो हमें बार बार प्रयास करना चाहिए अपने मन को भगवान में लगाने के लिए। मगर प्रॉब्लम ये है कि हमारा मन लगता नहीं है ना, हमारा मन क्या नहीं लगता। अर्जुन बोल रहे हैं मेरा मन भी नहीं लगता। क्या बोलते हैं भगवान, अर्जुन क्या बोलते हैं भगवान को? चंचलम ही मना कृष्ण प्रमाथि बलवदृढ़म तस्याहम निग्रहम मन्ये वायोरिव सुदुष्करम। कि भगवान आप क्या बोल रहे हो, मन को वश में करने की बात कर रहे हो, ये नहीं होगा मेरे से। मैं वायु को कंट्रोल कर सकता हूं, ये जो विंड फ्लो करती है इसको मैं वश में कर सकता हूं, इतना, इतनी सिद्धि मुझ पे है, मगर अपने मन को, जो मेरा ही मन है, इसको कंट्रोल नहीं कर सकता, सॉरी। तो फिर भगवान क्या बोलते हैं, पॉसिबल है अर्जुन, पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है? अभ्यास है न तू कौन ते, अभ्यास करिए, बार बार प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस से आपका मन आपके मन में, आपके वश में होने लग जाएगा और उसको आप फिर भगवान की सेवा में लगा पाएंगे। तो इस प्रकार विष्णु प्रिया ने क्या किया, सर्वस्व तुम्हार हृदय संपिया, अपना सर्वस्व भगवान की सेवा में लगा दिया, अपना मन दे दिया। एक और भक्त थे जगन्नाथ जी के जिनका नाम था बंधु मोहंती। तो बड़े निर्धन हैं, छोटी सी एक झोपड़ी में रहते हैं, साथ में पत्नी है, बच्चे हैं, मगर जगन्नाथ जी को हमेशा याद करते रहते थे। उनको अपने बंधु के रूप में मानते थे। अपनी पत्नी को बोला था कि मेरा एक दोस्त है ना, जो हमेशा मेरी सहायता करता है। पत्नी जानती नहीं कौन सा दोस्त है। तो वो जाजपुर में रहते थे, उड़ीसा में। तो एक दिन क्या हुआ, जाजपुर में बहुत बड़ा तूफान आया और तूफान के बाद वहां पे सूखा पड़ गया। तो खाने पीने के लाले पड़ गए, कुछ नहीं है किसी के पास, सब लोग घर अपने घर बार छोड़ के भाग रहे हैं वहां से, कहीं और जा रहे हैं कि यहाँ पे तो हमारा जीवन यहाँ पर नहीं हो सकता।
तो बंधु मोहंती की पत्नी बोलती है कि तुम्हारे पास कोई स्थान है जाने को, तुम तो बोलते थे तुम्हारा एक मित्र है, तो लेके चलो अपने मित्र के पास, अब विपत्ति आई है तो सहारा देगा। बंधु मोहंती बोलता है हाँ हाँ चलो चलो, तो सबको साथ ले चलता है। तो आते हैं जाजपुर से जगन्नाथपुरी, और जगन्नाथपुरी में सामने श्री मंदिर का जो, जो द्वार है उससे प्रवेश करते आते हैं अंदर। तो पत्नी बड़ी खुश हो जाती है, बोले अच्छा इतने ऐश्वर्यशाली हैं, महल है आपके दोस्त का? बोले हाँ महलों में रहता है मेरा दोस्त। तो अंदर ले जाते हैं, और फिर वहां पर अंदर जाते ही वो जो बाईस पहाड़ है, बाईस सीढ़ियां हैं, उससे लेफ्ट जाते हैं तो वट वृक्ष आता है। तो वट वृक्ष के नीचे अपने बच्चों को, परिवारजनों को बिठाते हैं। पत्नी बोलती है अंदर नहीं ले जाओगे? बोले नहीं, अंदर बहुत सारे गेस्ट आए हुए हैं, राजा है ना मेरा दोस्त, महल में रहता है, तो आज बहुत सारे गेस्ट आए हैं, कल सुबह हम जाएंगे, <laughs> क्योंकि द्वार <coughs> पट बंद हो चुकी है अभी जगन्नाथ जी की, रात हो चुकी है, अंदर प्रवेश नहीं है। अब बच्चों को बहुत भूख लग रही है, तो वहाँ क्या होता है, एक नाली आती है ना, जिसमें जो चावल का पानी है वो बहता रहता है हर समय। तो बंधु मोहंती जाते हैं, एक मटका लेके उस पानी को ले आते हैं और बच्चों को पिला देते हैं। तो बच्चों का पेट भर जाता है, उनको तो कुछ दे दो, उनको खाने पीने से लेना देना नहीं है, कुछ चॉकलेट दे दो, टॉफ़ी दे दो, पानी दे दो, जूस दे दो, बस पेट भर लेंगे अपना, कैलोरीज मिल गई, अब शांत हो जाएंगे। तो वो तो खा के उनको नींद आ गई, पत्नी भी जैसे तैसे सो गई, मगर बंधु मोहंती अब भूखे सो रहे हैं। अब जगन्नाथ जी को पता लग गया कि मेरा एक भक्त आया है जो मुझे मेरे साख्य भाव में है, मुझे अपना बंधु मानता है, और वो मेरे ही चार दीवारी में आके भूखा सो रहा है, मैं तो दुनिया को खिलाता हूं। जगन्नाथ भात जग पसारे हाथ ना, जगन्नाथ का भात ऐसा है कि पूरा जग हाथ फैला फैला के उसको खाता है। सब खुश होके जाते हैं मेरे धाम से, मगर मेरा ही अपना मित्र, मेरा दोस्त यहाँ भूखा सो रहा है। तो उसी समय क्या करते हैं, जगन्नाथ जी को जितने भोग लगे हैं वो अपने पास रख लेते हैं, और फिर एक सोने की थाल उठाते हैं जगन्नाथ जी, और उसमें वो सारे जो व्यंजन है, छप्पन भोग है, परोसा गया है, उसको लेके चलते हैं। और फिर एक, एक ब्राह्मण का वेश धारण कर लेते हैं, और फिर आते हैं बंधु मोहंती के पास, उसको उठाते हैं, उठो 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 उठो, देखो जगन्नाथ जी का प्रसाद आया आपके लिए। और वो देख रहे हैं कि अच्छा अब रात का समय है तो पता नहीं कौन सी प्लेट है, तो भूख दिख रहा है, भूख लग रही थी, तो सारा जो प्रसाद है वो पा लिया, बच्चों को भी उठा के खिलाया, उनको पत्नी को उठा के खिलाया। पत्नी बड़ी खुश है, बड़ा अच्छा दोस्त है, है ना, अंदर भी नहीं जाने देगा मगर बाहर छप्पन भोग भिजवा रहा है। तो पत्नी सोचती है बाहर ही रह लेंगे हम, अंदर जाने की जरूरत क्या है, यहीं पे सब ऐशो आराम मिल रहे हैं, यहाँ वट वृक्ष है ऊपर और अच्छी हवा बह रही है, प्रसाद भी आ रहा है, खाना भी आ रहा है। तो अब वो बड़े अच्छी नींद सोने को जा रहे हैं, मगर देखा कि अरे ये जो थाल है ये तो सोने का थाल है, स्वर्ण थाल है, क्या करूं। उसको ब्राह्मण को ढूंढते हैं, वो तो निकल गया। तो क्या करते हैं, बंधु मोहंती अपनी जो धोती है उसमें थाल को लपेट के सो जाते हैं, सोने का थाल है।
अब सुबह जब पुजारी पट खोलते हैं तो पूजा अर्चना करने जा रहे हैं, उनको भोग लगाने जा रहे हैं, तो देखा कि जगन्नाथ जी का तो थाली नहीं है, तो हड़कंप मच गया वहाँ पे, स्वर्ण थाल गायब है जगन्नाथ जी के मंदिर से। तो सब वहाँ पे जो पंडे पुंडे हैं, सैनिक हैं, सिपाही हैं, सब निकल पड़ते हैं ढूँढने के लिए। और फिर जाके पता लगता है कि यहाँ पे मंदिर के परिधि में ये परिवार सो रहा है, उनको उठाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे तो धोती के अंदर सोने का थाल बंधा है। पकड़ लेते हैं उनको, राजा के पास ले जाते हैं कि देखो चोर आया हमारे यहाँ पर, और चोर देखो कैसा है इसका, कि कितनी सोना सोना चोरी कर रहा है, चोरी के बाद ना वही उसी स्थल में रहा है, जा भी नहीं रहा, भाग नहीं रहा, वहीं पे बैठ के सो रहा है अपना दबा के, खाना भी खा लिया और वहीं पे सो रहा है, चोरी और ऊपर से सीना चोरी। तो राजा उसको दंड देने वाला है। वित्र में रात हो जाती है, फिर जगन्नाथ जी पहुंचते हैं रात में, कहाँ पे? सपने में। जगन्नाथ जी आते हैं सपने में और सीधा आके दो तीन थप्पड़ मार देते हैं राजा को। बोले बदतमीज क्या कर रहा है तू? बोले क्या कर रहा है जगन्नाथ जी, चोर आया, दंड दे रहा हूं उसको, आपकी सोने की थाल चुरा के ले गया। तो जब जगन्नाथ जी बोलते हैं देखो राजा, जब तुम्हारे यहाँ पे कोई अतिथि आता है तो क्या करते हो, उसको अपनी प्लेट में खिलाते हो ना? बोले हाँ। तो मैंने भी क्या किया, मेरा अतिथि आया, मेरा मित्र आया, उसको अपनी प्लेट में खिला रहा हूँ, तुम्हें दिक्कत क्या है? तो फिर राजा समझ आता है कि नहीं, ये तो जगन्नाथ जी के बहुत ही निजी भक्त हैं। और फिर उन बंदी मोहंती को व्यवस्था करी जाती है वहाँ उनको जगन्नाथपुरी में रहने की और सारा प्रसाद पाने की। जगन्नाथ स्वामी की। तो भक्त वत्सल हैं भगवान, अपना मानते हैं अपने भक्तों को। समोहम सर्वभूतेषु। एक और भक्त है जगन्नाथ जी की जिनका नाम है लंडी माता। ये जगन्नाथ जी को अपने पुत्र के रूप में देखती हैं, वात्सल्य भाव में है। तो जगन्नाथ जी को दिन में छह बार छप्पन भोग लगता है। ये तो उनकी फिक्स्ड मील है, उसके बीच में बड़े सारे स्नैक्स पार्टी होती रहती है, इधर उधर से आता रहता है, भोग लगता रहता है, तो पूरा दिन चलता रहता है। इंद्रद्युम्न महाराज ने जगन्नाथ जी से ये वर मांगा था, तीन वर मांगे थे। पहला वर था कि मेरी कोई संतान ना हो। वही इंद्रद्युम्न महाराज जिन्होंने जगन्नाथ जी की स्थापना कराई थी, ब्रह्मा जी को बुलाकर, जिन्होंने श्री मंदिर की स्थापना करी थी। तो मांगा जगन्नाथ जी से कि मेरी कोई संतान ना हो। सोचिए, जगन्नाथ जी के भक्त हैं ना, वो तो मांगे कि मेरे संतान हो, क्या हो संतान में भी पुत्र हो ताकि मेरा वंश बढ़ाए। मगर बोले कि नहीं, मुझे संतान क्यों नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे वंश नहीं चाहिए, क्योंकि वंश होगा तो वंश अधिकार मांगेगा इस मंदिर के ऊपर, आपके ऊपर, तो मैं नहीं चाहता। मैं ही चाहता हूं कि आपकी जो सेवा अर्चना पूजा है वो जन्म जन्मांतर तक चलते रहे, तो कोई इसका वंशज ना हो, कोई इसका उत्तराधिकारी ना हो, तो इसलिए मेरा पुत्री ना हो, संतान ही ना हो, ना, ना बजेगा ना रहेगा बै, तो नो पंगा एट ऑल।
ठीक है, दूसरी दूसरा वर मांगा कि जगन्नाथ जी आपका जो हाथ है ना हमेशा गीले रहे, मतलब आप प्रसाद पालें, उसके बाद क्या होता है हाथ सूख जाते हैं थोड़ा, थोड़ी देर आप बैठेंगे तो सूखने के बाद आप धोएंगे उसको। बोले आपके हाथ हमेशा गीले रहे, मतलब हमेशा प्रसाद में रहें, गीले गीले प्रसाद में आप खाते रहें हमेशा, सुबह से लेकर रात तक, कभी भी आपके हाथ सूखे ना। और तीसरा वर क्या मांगा था, किसी को याद है? I am forgetting, anybody knows? Okay, याद आएगा बताएंगे। तो <clears throat> लंडी माता ने देखा कि छप्पन भोग दिन में छह बार लगता है, तो उनको बड़ी दिक्कत होने लगी। अब सब लोग, भक्त लोग तो बड़े खुश होते हैं, भगवान को भोग लगाया जा रहा है, हाँ, ये तो बड़ा ही पावन, अ, एक, एक चित्रण है, बड़ा ही अच्छा समय होता है, ऑस्पिशियस समय होता है जब ठाकुर जी भोग पा रहे हैं। भगवान के भक्त तो गीत गाते हैं, भज भगत वत्सल श्री गौर हरि भज भगत वत्सल श्री गौर हरि, श्री गौर हरि सोही गोष्ठ बिहारी, नंद यशोमति चित्त हरि, भज भगत वत्सल श्री गौर हरि। तो बड़ा आनंद का उत्सव है, भगवान को भोग लगाया जा रहा है। मन में तो ये चल रहा है कि उनको भोग लगेगा, प्रसाद बनेगा, हमें भी मिलेगा, मगर, अ, जो असली भाव है कि हाँ ठाकुर जी भोग पा रहे हैं, भगवान के भक्तों के द्वारा निर्मित उनके प्रेम का इंग्रेडिएंट स्वीकार कर रहे हैं। मगर लंडी माता परेशान है, क्यों? क्योंकि उनको लग रहा है कि अरे मेरे बेटे को इतना खिला रहे हैं, पेट दर्द हो जाएगा उसका ना, इतना मीठा खिला रहे हैं, इतना खट्टा खिला रहे हैं, ऐसे नहीं चलेगी, वो बेचारा चिल्लाएगा, रोएगा। तो लंडी माता क्या करती हैं कि नीम के पत्ते तोड़ती हैं और उसका पेस्ट बता, बनाती हैं। क्यों? क्योंकि जब बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, पेट में, अ, गैस एसिडिटी हो जाती है, पेट दर्द करता है, तो कड़वा खिलाना चाहिए। तो कड़वा खाने से वो दर्द दूर हो जाता है। तो इस भाव से वो प्रतिदिन नीम का पेस्ट बनाती थी और जगन्नाथ जी को अर्पित करती थी। तो एक दिन वहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो वहाँ पे गार्ड आ गए जगन्नाथ मंदिर के बाहर। अब केवल जो अंदर के लोग हैं, पंडे लोग हैं, उन्हीं को अलाउ है जाने को, मगर यहाँ लंडी माता नीम का पेस्ट बना के गई हैं, गार्ड ने रोक लिया। अब वो बता नहीं सकती कि मैं इस प्रकार उनको खिलाती हूँ, नीम खिलाते तुम हमारे जगन्नाथ जी को, तो गार्ड तो बहुत उल्टा सीधा सुनाएगा, तो उसको बता नहीं रही। मगर बहुत कष्ट भी हो रहा है कि मेरे, मेरे पुत्र ने इतना का सारा कुछ खा लिया है, पेट दर्द हो रहा होगा उनको।
तो लंडी माता रिक्वेस्ट करती हैं गार्ड से कि मुझे जाने दो अंदर, मेरा बच्चा चला गया अंदर, उसको उसको मुझे ढूंढना है। तो गार्ड बोलते हैं बच्चा बताओ कैसा दिखता है, मैं ढूंढ के आऊँगा। लंडी माता बोलते बड़ी बड़ी आंखें हैं उसकी, छोटे छोटे हाथ हैं उसके, पैर तो दिखते नहीं है, ऐसा बच्चा मुझे। बोले बकवास कर रही हो ना, कौन है? बोले जगन्नाथ जी वो मेरे पुत्र हैं, निकल जाओ यहाँ से, भोग नहीं लगेगा, तुम जान नहीं पाओगे अंदर। तो वापस आ जाती है और वापस आती हैं तो बहुत ही हत, हताश हैं, त्रस्त हैं कि मेरा पुत्र बड़ा कष्ट में होगा। और उसमें थोड़ी सी नींद लग जाती है उनको, और जैसी आंख लगती है तो जगन्नाथ जी फिर पहुंच जाते हैं सपने में और उठाते लंडी माता को, तुम सो रही हो, मेरे पेट में दर्द हो रहा है, चिल्ला रहा हूँ जगन्नाथ जी, आ, आ, उसी समय उठ जाती हैं। और उतना ही जगन्नाथ जी राजा जो पुरी का राजा है उसके सपने में भी आते हैं और आके बोलते हैं, बोले निकालो ये जो तुमने कॉन्ट्रैक्ट पे रखा है ना इनसिक्योरिटी वालों को, बाहर निकालो, सबको बाहर निकालो, बदल दो पूरी फोर्स को, बदतमीज लोग हैं, मेरे भक्त आया है ना मेरी सेवा करने के लिए और उसको एंट्री नहीं दे रहे। तो सबसे पहले उनको निकालो और बाद में जाके ढूंढो लंडी माता को, वो नीम का पेस्ट बना के लाई है और मुझे अर्पित करो। तो सारे गार्ड चले जाते हैं, राजा पीछे पीछे दौड़ रहा है, कौन है लंडी माता, कौन है लंडी माता। फिर लंडी माता को जब वो मिलती हैं उनको उनको प्रणाम करते हैं राजा, क्षमा प्रार्थना करते हैं और फिर उनको लेके आते हैं और स्वयं लंडी माता अपने हाथ से जगन्नाथ जी को नीम का पेस्ट ऑफर करती हैं, जगन्नाथ स्वामी की। और तब से ही प्रथा है ना, जब से इंसिडेंट हुआ तब से जगन्नाथ जी को जब भी भोग लगेगा साथ में नीम का पेस्ट जरूर ऑफर होता है उनको। तो बड़े सारे प्रकार के व्यंजन होते हैं ना, चार प्रकार के व्यंजन होते हैं बताए जाते हैं, जो मीठे होते हैं, खट्टे होते हैं, नमकीन होते हैं और कड़वे होते हैं। तो इस प्रकार सारे व्यंजन जगन्नाथ जी को भोग लगाए जाते हैं। <coughs> जगन्नाथ जी के एक और भक्त हैं जिनका नाम है प्रभुदास। प्रभुदास की दुकान है जगन्नाथपुरी में, पान बनाते हैं और उनकी बड़ी तीव्र इच्छा है कि जगन्नाथ जी को अपने हाथ का बना हुआ पान खिलाऊं। बड़ी एक्सपर्टीज है उनकी पान बनाने में। तो एक बार बस जगन्नाथ जी मेरा पान स्वीकार कर रहे हैं, मगर कैसे खिलाएं, तो पान तो खिलाया जाता नहीं था तब। तो एक दिन रात को जब शयन होने वाला है जगन्नाथ जी का, तो वहाँ पे एक और भक्त है जिनका नाम है बलराम दास। वो रात को आते थे जगन्नाथ जी का दर्शन करने के लिए और जगन्नाथ जी के सामने जप किया करते थे। तो बलराम दास ने देखा कि दो व्यक्ति हैं वो बाहर निकल रहे हैं शाम को। अगले दिन देखा तो फिर वो बाहर निकल रहे हैं, तीसरे दिन, चौथे दिन। तो शुरू में तो लगा कि भक्त होंगे, मगर बाद में लगा कि हर रोज इसी समय बाहर निकल रहे हैं, तो थोड़ा उन सस्पिशियस हो गए वो, कुछ संशय हुआ कि कौन है ये लोग। तब उनको फॉलो करने लगे। तो ये दो लोग उतरते थे और जाते थे प्रभुदास की दुकान पे।
और पान खाते थे। हर रोज का उनका यही रूटीन था, मंदिर से निकलेंगे और पान खाएंगे। तो बलराम दास समझ नहीं आप समझ नहीं पाए, अरे ये भक्त भी हैं और पान भी खा रहे हैं, ये कैसे हो सकता है। तो एक दिन बलराम दास प्रभुदास के पास पहुंच गए और जाके पूछा कि कौन है ये दो लोग? बोले पता नहीं कौन है, बट ये आने लगे हैं मेरी दुकान से, एक हफ्ता हो गया, हर रोज आ रहे हैं और पान मांगते हैं मुझसे। बोले अच्छा ये पैसे देते तुम्हें? बोले पहले दिन आया था तो आ, मैंने पैसे मांगे उनसे, जब पान खा लिया तो बोले कि जेब निकाल के बोले खा लिया हमारी जेब, तो पैसे तो है नहीं। आ, तो मैंने बोला कि ठीक है कल आओगे तो पैसा लेके आना। तो मैंने ऐसे थोड़े दान में दे दिया। अगले दिन फिर आए तो मैंने बोला कि पैसे लाए हो? बोले हाँ लाए तो थे, डाले तो थे, फिर पता नहीं यहीं रख दिए साइड पे, भूल गए हम लाना। तीसरे दिन बोले हाँ पैसा लाना तो था, पता नहीं कहाँ किसी ने चुरा लिया हमारे पैसा है। तो ऐसी हर रोज कुछ बहाना मार रहे हैं। बलराम दास बोलते देखो ना तुम्हारी दुकान लूट लेंगे ये लोग, चोर उचक्के हैं, इनको बिना पैसों के कुछ मत खिलाओ। तो अगले दिन अड़ जाना, बिना पैसे दिए कुछ आने मत देना। तो अगले दिन आते हैं वो दोनों लोग और पान मांगते हैं। पान के बाद प्रभुदास उनसे पैसा मांगते हैं। तो बोलते पैसा तो देखो है नहीं हमारे पास, अच्छा ये ले लो, मेरा ये ऊपर का दुपट्टा ले लो, ऊपर का कपड़ा ले लो। तो जो काले वाला है वो अपना दुपट्टा दे देता उनको। और आ, अगले दिन सुबह, नहीं उसी समय रात की बात है, तो राजा के सैनिक आते हैं सब। जब पुजारी शयन करा रहा है तो देखता है कि जगन्नाथ जी का वो गले का पट्टा नहीं है, उनका ऊपरी वस्त्र नहीं है। तो सब ढूंढने पहुंचते हैं, तो जाके पता लगता है कि हाँ प्रभुदास के पास ऊपरी कपड़ा है, पकड़ लेता है उसको। तो प्रभुदास बोलता है अरे अरे मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ, मुझे तो ये दिया गया किसी ने। मेरे पास दो लोग आते थे, एक गोरा था एक काला था, और हर रोज पान खाते थे। मैंने पैसा मांगा तो कपड़ा दे दिया। बोले कपड़ा बहुत कीमती है, तुम्हें दे नहीं रहे हैं हम, लोन पे दे रहे हैं, आज दे देंगे कल वापस ले लेंगे जब पैसा देंगे। तो बोले एक वो विटनेस है बलराम दास, उसको बुलाओ। बलराम दास आते हैं, जब उनसे पूछते हैं तो राजा बोलता है कि देखो ये तो चोर लोग हैं, जगन्नाथ जी का ऊपरी वस्त्र चुरा के बैठा है। तो बलराम दास बोलता है अरे चोर ये नहीं है, चोर तो तुम्हारे ऑल्टर में बैठा है, जो फ्री का पान खाता है रोज। तब इसको समझाया, तो तब जाके इसने ऊपरी वस्त्र मांगा। तो इस प्रकार जगन्नाथ जी ने अपने भक्त की इच्छा को पूर्ण किया, वो जो पान खाने की इच्छा थी, और तब से फिर जगन्नाथ जी को पान का भोग भी लगता है। श्री जगन्नाथ स्वामी की। ओके, तो किन किन की चर्चा कर चुके हैं हम? सबसे पहले विष्णुप्रिया, बंधु मोहंती, लंडी माता, प्रभुदास। और सुनना चाहते हैं आप कि प्रसाद के बारे में चर्चा करना चाहते हैं, प्रसाद पाना चाहते हैं? कितने लोग सुनना चाहते हैं? लाउडली। बहुत भूख लग रही है आप लोगों को, जोर से बोलिए। One more time.
तो एक <clears throat> मुस्लिम राजा था जिसका नाम था लाल बेग। तो उड़ीसा बंगाल का पूरा प्रदेश देखता था वो समय। तो एक बार देखा उसने कि एक विधवा ब्राह्मणी है जो स्नान कर रही है कुंड में, तो उससे आकर्षित हो गया और उसको अपहरण करके वो ले गया, उसे विवाह कर लेता है। अब ये जो ब्राह्मणी है ये भी जगन्नाथ जी की भक्त है, मगर अब क्या करे, जान बचानी है तो उस मुसलमान को स्वीकार करती है। फिर आगे चल के इनका एक पुत्र होता है, तो लाल बेग क्या करते हैं, उसका नाम रख देते हैं सालबेग। और अब धीरे धीरे जो पत्नी है वो वृद्ध होती जा रही है। फिर एक दिन जो सालबेग है बड़ा, बहुत बड़ा क्षत्रिय है, बड़े ही पराक्रमी है, वो युद्ध करने जाता है और वहाँ उसको परास्त कर दिया जाता है, उसके पूरे जीवन शरीर पे बहुत सारे घाव हो जाते हैं, बड़े सारे जख्म हो जाते हैं। तो जब पिता ये देखता है कि अब पत्नी तो बूढ़ी हो चली है और मेरा पुत्र भी अब वो कुछ कार्य करने योग्य नहीं है, तो लाल बेग उनको छोड़ के चला जाता है। अब अकेली माता है और साथ में वो पुत्र है जो बिल्कुल जख्मों से भरा हुआ है, तो उसको बड़ा कष्ट हो रहा है देख देख के। तो ऐसी बहुत सारे दिन बीत गए, प्रतिदिन रोती थी, क्रंदन करती थी, मगर ये तो सामने एक मुसलमान है। तो एक दिन वो साल में एक माता को बोलता है कि माँ ना, ये इतने पूरे शरीर में मेरे को कष्ट हो रहा है ना, कुछ तो मुझे उपाय बताइए, कुछ तो इसका सॉल्यूशन होगा। तो माता बोलती है कि देखो एक सॉल्यूशन बताऊंगी, तुम उसको अपनाओगे? बोले हाँ मैया बिल्कुल अपनाऊंगा। देख लो ना, तुम्हारे लिए कठिन है, तुम एक मुस्लिम परिवार से हो। बोले नहीं मैया ना, अभी कोई मेरी और आ, मेरे पास खूब भी नहीं है, आप जो बोलेंगे मैं वो करूँगा। तो क्या करते हैं, माता बोलती है उसको कि देखो हम सबके एक ही ईश्वर हैं, और वो कौन है? ईश्वर परमा कृष्णा। वो परमात्मा स्वरूप में हम सबके हृदय में बैठे हैं और हम सबके वो बंधु हैं, हम सबके सखा हैं, हम सबके बड़े ही निजी हैं, वो हम सबका ध्यान रखते हैं, वो हमारे मेंटेनर हैं। तो अगर हम उनके पास जाएंगे, उनसे याचना करेंगे, तो हमारी सारी इच्छाओं को पूर्ण करेंगे, हमारे सारे कष्टों को दूर करेंगे। तुम क्या करो कि मंत्र लो, इस मंत्र से वो आकर्षित होते हैं, और वो मंत्र है हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो सालबेग प्रतिदिन उस हरे कृष्ण महामंत्र का जप करने लग गया। हर रोज ग्यारह दिन हो गए, मगर देखा कि जख्म कुछ कम नहीं हुए।
तो माँ को बोलता है कि क्या क्या फ़ायदा हुआ इसका, कोई लाभ ही नहीं है। तो माँ बोलती है मैं एक चीज़ बताना भूल गई कि तुम्हें हरे कृष्ण महामंत्र करना है, मगर श्रद्धा के साथ, श्रद्धा ये कि राखे कृष्ण मारे के, मारे कृष्ण राखे के। इस श्रद्धा से, इस सरेंडर के भाव से, शरणागति के भाव से तो जब कृष्ण का नाम लोगे तो कृष्ण तुम्हारी सुरक्षा करेंगे, तुम्हें सुरक्षा प्रदान करेंगे। तब उस श्रद्धा से सालबेग भगवान का नाम ले रहा है और उसी दिन जैसे वो नाम लेता है तो जगन्नाथ जी आते हैं उसके स्वप्न में और उसको एक बबूती देते हैं, उसको बोलते हैं शरीर पे लगाओ। तो उसी समय रात को शरीर पे लगाता है और सुबह उठ के उसके सारे घाव सब खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल एक, एक, एक स्वस्थ शरीर उसको वापस से मिल जाता है। अब बड़ा ही उसको ऋणी महसूस हो रहा है, बड़ी ग्रैटिट्यूड फील कर रहा है कि जगन्नाथ जी ने मेरे सारे घाव दूर कर दिए और मुझे कुछ करना चाहिए। क्या करना चाहिए? क्या मैं उनकी जो रथ यात्रा है उसका दर्शन करने जाऊंगा। तो वहाँ पहुँचता है जगन्नाथपुरी, सॉरी उससे पहले उसकी इच्छा होती है कि मैं जगन्नाथ जी का दर्शन करने जाऊं। तो पुरी पहुंचता है, मगर पुरी में तो मुस्लिम लोग अलाउड नहीं है मंदिर में। तो बहुत प्रयास करता है अंदर जाने का, नहीं जाने देते उसको। तो फिर उसको सोचता है कि ठीक है मैं ब्रज में चला जाता हूँ, ब्रज में भी तो वही कृष्ण है, सही गौर सही कृष्ण सही जगन्नाथ। तो ब्रज चले जाते हैं, एक साल ब्रज में रहते हैं, वहाँ पे खूब सेवा अर्चना करते हैं, पूजा करते हैं, विग्रहों का दर्शन करते हैं, राधा कुंड का जल स्वीकार करते हैं, गोवर्धन की परिक्रमा करते हैं। फिर एक साल बाद पुनः से इच्छा जागृत होती है कि मुझे जगन्नाथ जी का दर्शन करना है। तो तब तक उनके पास खबर पहुंच गई है कि अब जगन्नाथ जी बाहर निकले हैं, अपने रथ पे सवार होकर बाहर निकले हैं और सबको अपना दर्शन देंगे, चाहे वो किसी भी जाति प्रजाति का क्यों ना हो, किसी भी रंग का क्यों ना हो, जगन्नाथ जी सबको अपनी कृपा बांट रहे हैं रथ यात्रा के रूप में। मगर जो जो न्योता मिला, ये जो आमंत्रण मिला, जो खबर मिली, बहुत देर में मिली। अब उसको लगा कि मैं यहाँ से चल के जाऊंगा तब तक तो जो रिटर्न यात्रा है वो भी खत्म हो जाएगी। एक होती है फॉरवर्ड रथ यात्रा, जो मेन रथ यात्रा होती है, उसके बाद जगन्नाथ जी का रथ गुंडीचा मंदिर से वापस भी आता है, उसको बहुधा रथ यात्रा बोलते हैं। तब तक तो वो भी खत्म हो जाएगी। अगर हृदय में ये इच्छा को धारण करके जगन्नाथ जी के ऊपर पूर्ण आश्रित होकर वो निकलते हैं। अब इतना लंबा रास्ता चलना है, शरीर भी बड़ा ही कमज़ोर हो, हो चुका है, मगर प्रार्थना करते करते वो पहुंचते हैं। अब उधर क्या है, जगन्नाथपुरी में जब उल्टी रथ यात्रा चल रही है तो जगन्नाथ जी एक जगह पे खड़े हुए हैं, हिल नहीं रहे हैं। सब लोगों ने बहुत प्रयास कर लिया उनको हिलाने का, धक्का मार के, थोड़ा प्रेम करके, थोड़ा गान करके, मगर जगन्नाथ जी हिल नहीं रहे। फिर जब जाके जब ये भक्त साल पे पहुंचते हैं, ये दंडवत प्रणाम करते हैं जगन्नाथ जी को, तब जगन्नाथ जी का रथ आगे बढ़ता है। जगन्नाथ स्वामी की। तो जगन्नाथ जी बता रहे हैं कि मैं किसी में भेद नहीं करता हूँ, चाहे कोई किसी भी परिवार का क्यों ना हो, चाहे किसी भी रंग का क्यों ना हो, चाहे कितना ही कोई बूढ़ा क्यों ना हो चला हो, मगर मैं सबको अपनी कृपा प्रदान करता हूँ। तो इस प्रकार सब लोग जान पाए कि ये जो सालबेग है कोई साधारण व्यक्तित्व तो नहीं है, ये जगन्नाथ जी इसको अपना अपना मान बैठे हैं, ये जगन्नाथ जी का निजी है और जगन्नाथ जी इसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। श्री जगन्नाथ स्वामी की। एक और भक्त है जगन्नाथ जी का जिसका नाम है रघु। जगन्नाथ जी का भक्त नहीं है, रामचंद्र जी का भक्त है, मगर जगन्नाथ जी में भी श्रद्धा है, तो रामचंद्र जी की पूजा करता है। एक दिन जगन्नाथ मंदिर में दर्शन करने आता है तो जैसी पलक झपकाता है तो ऊपर रत्न सिंहासन पे कौन बैठे हैं? सीताराम लक्ष्मण हनुमान की ना, वो दर्शन दे रहे हैं। तो पूरा कंफर्मेशन हो गया कि ये जो जगन्नाथ जी हैं ये भगवान श्री रामचंद्र जी से अभिन्न है। तो उसका भाव और बढ़ गया। अब जगन्नाथ जी की बहुत प्रेमयी सेवा करता है, साख्य भाव में उनकी सेवा करते थे रघु। एक दिन एक माला लेके आए जगन्नाथ जी के लिए, और जो माला थी उसका जो धागा था वो केले के पत्ते की धारियों से बना हुआ था। अब ये पूजे नहीं है, ये स्वीकार नहीं होती जगन्नाथपुरी में। तो पुजारी ने क्या किया, माला को देखा, उसका धागा नजर आ गया, उठा के माला को फेंक दिया, स्वीकार नहीं किया। तो रात को फिर आए जगन्नाथ जी सपने में उस पुजारी के, और बड़ी क्रुद्ध अवस्था में है। तब से क्या हुआ था कि जब ये इंसिडेंट हुआ तब से लेकर रात तक जगन्नाथ जी ने कोई भोग स्वीकार ही नहीं किया। उनके सामने भोग आता था, जगन्नाथ जी स्वीकार नहीं कर रहे हैं, कुछ ना कुछ अशुद्धि हो जाती थी उसमें। तब पुजारी को समझ आ गया कुछ तो गलत हुआ है, मगर उनको ये नहीं पता लग रहा था कि क्या गलत हुआ है। तो जब ऐसा होता है तो पुजारी भी फास्टिंग पे चले जाते हैं और फिर जगन्नाथ जी की बहुत, अ, अ, साधना करते हैं, आराधना करते हैं। तो तब जगन्नाथ जी स्वप्न में आए थे उस पुजारी के और बताया कि इस प्रकार मेरा एक इतना निजी भक्त आया था, वो माला लेके आया था और तुमने उसकी माला फेंक दी, उसको स्वीकार नहीं किया, तो इसलिए मैं बड़ा रुष्ट हूँ। तो सब पुजारी जाते हैं, फिर उस रघु को अपने कंधों पे बिठा के लाते हैं और फिर उसके हाथ में माला होती है और फिर वो रघु जगन्नाथ जी को माला स्वीकार करता है। तब जाके जगन्नाथ जी अपना भोग स्वीकार करते हैं। जगन्नाथ स्वामी की। एक दिन यही रघु बहुत बीमार हो जाते हैं, इतने बीमार हैं कि बेड रिडन है, अपना मलमूत्र भी त्यागने को, अ, नहीं जा पा रहे हैं, उठ नहीं पा रहे हैं, शरीर में कोई, अ, शक्ति नहीं है। तो इतने में एक छोटा सा बालक आता है और वो बालक क्या करता है, वो पूरे कमरे की सफाई करने लग जाता है, उनके लिए थोड़ा खिचड़ी बनाता है रघु के लिए, और जो उनका पूरा बेड है वो क्लीन करता है। तो ऐसी वो जो छोटा बालक है हर रोज आने लग गया। तो एक दिन रघु ने देखा कि ये केवल बालक नहीं है तो स्वयं जगन्नाथ जी हैं जो मेरी सेवा में आ रहे हैं। तो तब पकड़ लिया रघु ने, क्या कर रहे हो, मैं आपका दास हूं। दास का मतलब होता है कि वो स्वामी की सेवा करे, मगर स्वामी मेरी दास की सेवा करे, ये तो बहुत बड़ा अपराध है मेरे लिए, मैं स्वीकार नहीं कर सकता।
तो फिर भी जगन्नाथ जी रघु की सेवा करते रहे ताकि पूरे जगत को पता लग जाए कि मैं क्या हूँ, मैं भक्त वत्सल हूँ, मेरा भक्त मुझसे बड़े हैं। हम भक्त पराधीनो ही अस्वतंत्र इव द्विजा, साधु भी ग्रस्त हृदयो भक्त भक्त जना प्रिया, है ना। मैं तो बना हुआ हूँ अपने भक्तों के प्रेम से, मैं खुला नहीं हूँ, मैं इंडिपेंडेंट नहीं हूँ। I am bound by the love, by the ropes of love of my devotees. तो जगन्नाथ जी ना बड़ी सारी गेम्स भी किया करते थे, खेल क्रीड़ाएं भी करते थे रघु के साथ। बताते हैं कि जगन्नाथ जी का एक फेवरेट स्पोर्ट है, वो है चेस। जगन्नाथ जी चेस खेलते हैं, दिमाग की गेम है ना, बड़े लोग बड़ी बातें। तो जगन्नाथ जी आ जाते थे रघु के साथ और चेस खेलते थे, घंटों घंटों चलती थी वो गेम। एक दिन जगन्नाथ जी रघु को बुलाते हैं, इधर आओ। तो रघु भी उनको बुलाता था, जग्गू जग्गू बोल के बुलाता था। तो जग्गू बोलते हैं कि रघु आज ना मेरा मन कर रहा है, बताइए क्या मन कर रहा है आपका, सारी इच्छाएं पूर्ण करूंगा, जो मांगोगे वो दिलाऊंगा। बोले पक्का? बोले हाँ। तो जगन्नाथ जी बोलते हैं कि आज ना कटहल खाने का मन कर रहा है। बोले बस कटहल खाना है, अभी जाता हूँ बाजार में जाता हूँ, कटहल उठा के ले आऊँगा, आ, काट दूंगा या उसका पकवान बोलोगे तो आपको खिला दूंगा। एक्चुअली आपको पता होगा कि जो कटहल है ये दो प्रकार का होता है। कटहल जब वो, जब वो हाँ कच्चा होता है, है ना, तो उसकी सब्जी बनाई जाती है, और जब वो पक जाता है तो बहुत मीठा हो जाता है। हाँ। जनरली यहाँ पे उड़ीसा में वो, वो फल की तरह माना जाता है, पका हुआ कटहल, उसको मालपुए के साथ खाया जाता है। कॉम्बिनेशन समझ नहीं आया, but it appears to be very tasty. Generally जो बीच एरियाज होते हैं वहाँ पे मिलता है। आप गोवा जाएंगे, puri जाएंगे, बीच एरियाज में वो पक जाता है। जैसे दिल्ली में वो कटहल पकेगा नहीं, वो कच्चा ही रहेगा, ऐसे रहेगा, उसकी सब्जी ही बनानी पड़ती है। पर यहाँ पे वो पक के बहुत मीठा हो जाता है। तो जगन्नाथ जी बोलते हैं वो पके हुए कटहल खाएंगे। तो रघु बोलता है ले आता हूँ अभी बाजार से। बोले बाजार से लाए तो क्या लाए, उसमें कोई मज़ा नहीं है, ये सब बेकार का माल है, आर्टिफिशियल माल है, बेकार का सब ये इंजेक्शन ठोकने वाले हैं, मेरे को तो एकदम ओरिजिनल माल चाहिए। बोले कहाँ मिलेगा ओरिजिनल माल? राजा के गार्डन में मिलेगा। जो पास में राजा का गार्डन है उसमें बड़े सुंदर सुंदर कटहल होते हैं, बड़े मीठे मीठे कटहल होते हैं, वो पेड़ से तोड़ के खाएंगे। तो रघु बोलते हैं पगला गए जग्गू तुम, राजा के गार्डन में जाके कटहल कहाँ से लाएंगे, इतना बड़ा कटहल होता है, कैसे लाएंगे हम, इतने सारे सैनिक हैं वहाँ पर, पकड़े गए तो क्या हाल होगा, तुम तो भाग लोगे, मेरा क्या होगा। बोले जगन्नाथ जी बोलते चिंता मत करो, मैं हूँ ना, I am there for you, तुम्हें डाउट है क्या कुछ कि मैं भगवान हूँ कि नहीं? बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं है, बट अब आप बोल रहे हो तो चलो चलते हैं, मगर फिर भी मैं बता रहा हूँ आपको, वार्निंग दे रहा हूँ, मौका है हमारे पास, बाजार से ले आता हूँ, जितने बोलोगे उतने ले आऊँगा। बोले नहीं आज हम चोरी करके खाएंगे।
बोले ये प्रथा हमारी बहुत पहले से चल रही है ना, जब भी खाया चोरी करके खाया हमने ना, मांग मूंग के नहीं खाते हम ना, सब कुछ अपना ही तो है, सारे ऐश्वर्य अपने हैं। तो जगन्नाथ जी चलते हैं वहाँ पर। अब जो, जो चार दीवारी है राजा के बाग की बहुत ऊंची है, तो क्या करें? तो जगन्नाथ जी बोलते हैं ऐसे करो रघु, तुम नीचे झुक जाओ और मैं तुम्हारे ऊपर चढ़ जाऊंगा। बोले ये कोई बात हुई, मैं नीचे झुक जाओ? बोले नहीं, गेम गेम खेलेंगे ना, वन वन होता है, टर्न टर्न खेलते हैं, तो अभी मैं नि-, अ, तुम नीचे झुकोगे, अगली बार मैं नीचे झुकूंगा, तो अगली बार, अ, इस बार मैं तुम्हारे ऊपर चढ़ रहा हूँ, अगली बार तुम मेरे ऊपर चढ़ जाना। बोले हाँ ठीक है। तो नीचे, अ, रघु झुक गए, जगन्नाथ जी उसके ऊपर चढ़ गए, दीवार लांग गए। अब ये बेचारे कैसे आए? तो जगन्नाथ जी एक हाथ डाला अपना, रघु को उठा लिया यहाँ से और अंदर जा रहे हैं धीरे धीरे, बिना आवाज़ किए ना, बहुत धीमे धीमे कदम रख के वहाँ पहुँचते हैं। तो एक पेड़ आता है कटहल का, जगन्नाथ जी बोलते, बोलते हैं, और रघु बोलता है कि चलो ऊपर चढ़ते हैं, कटहल तोड़ देते हैं। जगन्नाथ जी बोलते हैं इसमें मज़ा नहीं है, है ना, वो जो अंदर बे-, बीचों बीच जाके जो कटहल का पेड़ है उसमें असली मज़ा है, उसमें रसीले कटहल मिलेंगे एकदम। बोले तू मरवाएगा जग्गू, है ना, कहाँ ले जा रहा है जंगल के बीच में, रास्ता भी पता नहीं कैसे वापस निकलेंगे, मैं हूँ ना, घबराओ मत। तो ऐसे ही जगन्नाथ जी लेते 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 उनको चलाते हुए पूरे बीच में ले जाते हैं, वहाँ पे सबसे बड़ा पेड़ है और बड़े सारे कटहल है उसमें। तो जगन्नाथ जी बोलते हैं देख क्या बात हुई थी, गेम टर्न टर्न, तो पहले मैं, अ, तुम झुके थे, अब मैं झुकूंगा, तुम ऊपर चढ़ जाओ। अब इतने बड़े पेड़ के लिए जाएंगे रघु जी ऊपर, तो जगन्नाथ जी झुके हैं, रघु उनके ऊपर चढ़े गए। तो पेड़ पे जैसे ऊपर चढ़ते हैं तो एक कटहल तोड़ते हैं और जगन्नाथ जी को बोलते हैं रघु कि जग्गू आ जाओ ना, मैं तोड़ लिया मैंने कटहल। बोले नहीं, है ना, अब तो पूरा माल है हमारे पास, लॉटरी लगी है, कोई सैनिक नहीं है, सब लूट के जाएंगे। जब डकैती होती है तो ऐसे थोड़ी एक आइटम लेके चले गए हम, पूरा घर लूटेंगे अब हम, इतने सारे कटहल हैं कहाँ से लाएंगे। बोले घबरा मत, बहुत क्रिकेट खेली है हमने, तू ऊपर से फेंक मैं कैच करूंगा। बोले गलती से नीचे गिर गया तो? बोले फिर डाउट कर रहा है, डाउट मत कर, संशय मत कर, तू फेंक मैं कैच करूंगा। तो ऊपर से रघु फेंकते थे, जगन्नाथ जी कैच करते थे, वो फेंकते थे कैच करते थे, ऐसे करते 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 बहुत सारे कटहल नीचे आ गए। अब एंड में एक कटहल बचा ऊपर, और इतना बड़ा कटहल है। और रघु बोलता है ये तो छोड़ दे भाई, कितना लूटेगा तू? बोले नहीं, हम डाका डालेंगे, पूरा डालेंगे, सबका हृदय चुरा के ले जाएंगे, सब है ना, सबसे बड़े चोर हैं हम ना, चोर अग्रगणी हैं हम, कुछ नहीं छोड़ेंगे, सब पूरा सफाया करके जाएंगे। बोले ये इतना बड़ा कटहल है, कैच कर लेगा तू? बोले चिंता मत कर, तू फेंक तो सही। बोले देख ले संभाल के कैच करियो, चिंता मत कर तू। तो जैसे ही रघु फेंकते हैं, इतने जगन्नाथ जी की घंटी बज रही है अंदर मंदिर की, वहां पर पुजारी घंटी बजा रहा है। जगन्नाथ जी बोले मैं तो अल्टर में जाना है, तो जगन्नाथ जी जाके लग जाते हैं अल्टर में ऐसे। वो इधर जो बड़ा कटहल है दे धड़ाम नीचे गिरता है। ओए रघु कहाँ गया, जग्गू जग्गू तू कहाँ गया?
अब जग्गू तो चले गए, राजा के सैनिक वहां आ रहे हैं, पौ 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 पौ। इतना बड़ा कटहल गिरा है, पूरे गार्डन में आवाज आ गई है, सारे सैनिक पहुंच गए वहां पकड़ने के लिए। कौन कौन चोर आ गए, सब ढूंढ रहे हैं इधर। और देखा तो नीचे पूरा वो जो कटहल का पूरा मलीदा फैला हुआ है, सब ढूंढ रहे हैं चोर कहाँ है, चोर कहाँ है। और रघु खुद बोलता है, बोले चोर यहाँ है ऊपर। तो उसको पकड़ के ले जाते हैं राजा के पास। राजा बोलते हैं, अरे तू छोटा सा बच्चा ना, और इतने सारे कटहल तू चोरी कर गया, पूरा पेड़ खाली कर गया, हमारा सबसे बड़ा टॉप मोस्ट पेड़ था वो, इतने सारे फल थे उसमें, तू सब चुरा के ले गया। और तूने बाद में तेरा दुस्साहस देख तो तूने आखिरी जो कटहल है उसको फेंक दिया नीचे, बाकी कटहल कहाँ है बता। तो जग्गू और रघु बोलता, अरे क्या बताओ राजा जी, चोर मैं नहीं हूँ, चोर ये तुम्हारा ये जो है जग्गू है काले वाला, ये चोर है, फंसा दिया उसने अपनी बातों में, इतनी मीठी मीठी बातें करता है, मैंने बोला था उसको कटहल खाना तो मैं ले आता हूँ बाजार से, बोले नहीं राजा के गार्डन के चुरा के कटहल खाएंगे हम। अब देखो खुद तो भाग गया, मुझे फंसा दिया। अब राजा बोलता है चोरी करता है, ऊपर सीना चोरी करता है, एक झूठ छुपाने के लिए हजार झूठ बोलने पड़ते हैं, सही से बता कहाँ छुपाए कटहल तूने। वो jagannath, वो मूर्ति वो बाहर निकली थी, वो तेरे साथ आई थी, वो तेरे को उसने ऊपर चढ़ाया था, वो कैच कर रही थी, और वो सारे लेके चली गई है, फालतू बातें कर रहा है, बता कहाँ है सारे कटहल। बोले हम यही बता सकता हूँ कि सारे कटहल उस ऑल्टर के अंदर हैं, वहां जाके पार्टी हो रही है, तीनों भाई बहन खा रहे हैं वहां पे दबा के, है ना, मुझे यहाँ अकेला छोड़ दिया, है ना, ये तो समझ नहीं पाया ये क्या चाल है इन लोगों की, है ना, मेरे को सारा उपयोग किया, मेरे कंधे पे चढ़े और मेरे को छोड़ के भाग गए, मुझे फंसा दिया और सब कटहल पार्टी कर रहे हैं अंदर। तो राजा जब वहाँ दौड़ के जाता है, पुजारी को बोलता है कि मुझे दर्शन करने, तो पट बंद है। बंद तो इसलिए है क्योंकि पार्टी होनी है अंदर। तो राजा बोलता है जल्दी से पट खुलाओ। जैसी पट खोलते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे पूरे सारा जो ग्राउंड है वहाँ पे कटहल कटहल हो रखा है, वहाँ पे जगन्नाथ जी के पूरे कपड़े वहाँ पे कटहल में हो चुके हैं, और जगन्नाथ जी मुंह पे ऐसे भरा पड़ा उनका कटहलों से, और कटहल के जो बीज हैं सब गिरे पड़े नीचे, खा खा के थूके हुए जगन्नाथ जी वहाँ। तो जब जगन्नाथ जी, तब जो राजा है जाके सीधा रघु को पकड़ते हैं, उनके चरणों में गिरते हैं, कितने महान है भक्त आप ना, कि जगन्नाथ जी स्वयं आपके साथ क्रीड़ाएं करते हैं और आपके साथ आ, इस प्रकार की लीलाएं करते हैं। तो इस प्रकार जगन्नाथ जी बताना चाहते हैं पूरे जगत को ना कि मैं तो महान हूँ, मगर मेरे भक्त मुझसे भी महान हैं, उनके लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। तो ये पूरी लीला करी भगवान ने अपने भक्तों की महिमा को बढ़ाने के लिए। तो सब जा-, लोग जान गए कि जो रघु है ये साधारण व्यक्तित्व नहीं है। ओके, तो एक और भक्त हैं जगन्नाथ जी के जिनका नाम है कराराबाई।
ये इनके हाथ में जादू है, ये खिचड़ी बनाती हैं बड़ी सुंदर। जैसे आपने खाई होगी ना जगन्नाथ जी की खिचड़ी, ये तो लोगों को मिली थी, बाकी लोग जो हम लेट हो गए थे मेरे मिल नहीं पाई। वो ऐसा टेस्ट है उसमें ज़बरदस्त। जगन्नाथ जी ने पा लिया उसको, पता नहीं क्या इंग्रेडिएंट डालते हैं, बट वो उसमें घी भी बहुत ज़्यादा होता है मगर लाइट भी बहुत ज़्यादा होती है। खाते जाओ खाते जाओ। जब यहाँ पे जो हमारे कुक प्रभु जी हैं उनको हमने बोला था कि एक बार आप लोगों के आने पहले जो एडवांस टीम थी उनके लिए हमने जगन्नाथ महाप्रसाद मंगवाया था। तो मैंने उनको बोला था कि दिल्ली वाले हैं ये लोग चावल नहीं खाते हैं। बोले प्रभु जी चिंता मत करो, नहीं जगन्नाथ जी को जो खिचड़ी खिलाएंगे हमको चावल छोड़ो, और खाते खाते ऐसे कि दिल्ली वाले चाट छाट के खाएंगे। और फिर वो लेके आए, इतना बड़ा जो अपना हांडी है वो लेके आए, और सब लोगों ने केवल वही खाया। चार चार पाँच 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 बार दस दस बार वो खिचड़ी खाई, इतना सुंदर वो खिचड़ी थी। तो कर्मा बाई जगन्नाथ जी खिचड़ी बनाती हैं और जगन्नाथ जी को बड़ी प्रिय है वो खिचड़ी। तो जगन्नाथ जी क्या करते हैं, अपना ऑल्टर छोड़ के कर्म करारा बाई के घर में आते थे खिचड़ी खाने के लिए। और कई बार लेट हो रहा था तो जल्दी बोलते थे, माँ के रूप में उनको देखते थे और बोलते थे जल्दी कर्मा, जल्दी कर्मा। तो ऐसी कर्मा कर्मा करके उनका नाम हो गया कर्मा बाई। तब करारा बाई नहीं है, कर्मा बाई। तो एक दिन क्या हुआ कि एक संत आए कर्मा बाई के घर में और आके देखा कि ये जो कर्मा बाई है बिना नहाए धोए ये खिचड़ी बना रही है। तो उनको बड़ा अजीब सा लगा कि ठाकुर जी का भोग ऐसे थोड़ी बनता है, उसमें तो कितनी शुद्धियां अशुद्धियों का देखा जाता है, बड़े सारे नियम कानून होते हैं, तुम बिना नहाए धोए इस मुची अवस्था में भोग बना रही हो। तो वो संत पूरी लिस्ट देने लग गया क्या क्या नियम कानून होते हैं। तो जब वो फॉलो कर रही है कर्मा बाई तो लेट होगी, तो पहले स्नान करने जाएगी और फिर जो पूरा ऑल्टर जो कुकिंग एरिया है उसको क्लीन करेगी, ऑल्टर को क्लीन करेगी। तो जगन्नाथ जी बार बार आ रहे हैं अपने मंदिर से, एक एक घंटे बाद वहाँ पे देखने की अभी खिचड़ी बनी क्या नहीं, खिचड़ी बनी क्या नहीं, तो खिचड़ी बनी नहीं। तो बार बार आ रहे हैं, देखी जा रहे हैं। तो बड़ा गुस्सा आ रहा है उस संत पे कि क्या कर रहा है ये व्यक्ति ना, अच्छा भला इतने प्रेम से वो मेरे लिए भाव से वो खिचड़ी बनाती थी और इसने आके नियम कानून लगा दिए बीच में। तो फिर आते हैं जगन्नाथ जी अपने पुजारी के स्वप्न में, और पुजारी उसको संत को बोलता है कि क्या कर रहे हो तुम, जो कर्मा बाई पहले जैसी खिचड़ी बनाती है उनको वैसे ही बना दो। तो ऐसे ही एक दिन क्या हुआ कि कर्मा बाई खिचड़ी बना रही हैं, कार्तिक का समय है, तो कार्तिक के समय बड़ा ठंडा हो जाता है, तो हल्का सा बुखार भी आया हुआ है कर्मा बाई को, तो उठ नहीं पा रही है, बुढ़ापा भी हो चला है, ऊपर से बुखार हो गया है, तो उठ नहीं पा रही है, क्या करें।
मगर भोग भी बनाना है, जग्गू आए हैं मेरे पास, मेरे घर आते हैं, तो थोड़ा लेट हो गया बनाने में। और उधर से जगन्नाथ जी बोली जा रहे हैं जल्दी कर्मा, जल्दी कर्मा, जल्दी कर्मा, लेट हो रहे हैं। तो जैसे तैसे वो सीटियाँ लगती हैं और गैस चूल्हा से नीचे उतरता है कुकर, और उसके बाद भोजन परोसा जाता है। तो बड़ी गरम गरम है, मगर जगन्नाथ जी को खाना भी है और बाद में जाके वहाँ घंटी भी बजती है। तो जगन्नाथ जी क्या करते हैं, बस आधा उधर जैसे खाते हैं और जल्दी से खा के अपने ऑल्टर में जाके खड़े हो जाते हैं। और जब वहाँ पे दर्शन खुलते हैं तो पुजारी देखता है ये क्या पूरे कपड़ों पे वो खिचड़ी लगी हुई है, क्योंकि जल्दी जल्दी खाया है, पूरे मुंह पे खिचड़ी लगी हुई है। तो पुजारी बोलता है खिचड़ी तो कभी बनी नहीं, ये खिचड़ी कहाँ से आ गई यहाँ पे? तो तब जाके उनको पता लगता है कि एक, एक, एक स्त्री है जो जगन्नाथ जी के लिए भोजन पकाती है, और जगन्नाथ जी उसके घर जाते हैं खिचड़ी को खाने के लिए। तो सब पुजारी डर गए, सब पंडित डर गए कि देखो आज तो खिचड़ी खाने गए हैं, कल पता नहीं कहाँ भाग जाएंगे हमें छोड़ के। तो भैया ऐसे करो, उस कर्मा बाई को बुलाओ यहाँ पे, यहीं पे उसकी खिचड़ी का भोग लगा करेगा। तो तब से फिर जगन्नाथ जी के मेन्यू में खिचड़ी भी एंटर हो गई। तो जगन्नाथ जी देखिए अपने स्वतंत्र भगवान है, खुद ही अपने मेन्यू बनाते हैं, है ना, जो उनको खाना है वो मेन्यू बनाते हैं और फिर, अ, भक-, उनके भक्त उनके लिए बनाते हैं। जैसे सनातन गोस्वामी ने बोला था ना, अ, मदन मोहन को, बोले कि अभी तो तुम नमक मांग रहे हो, कल तुम गुलाब जामुन मांगोगे ना, मैं तो रहा एक बाबा संत, मैं कहाँ से लाऊंगा तुम्हारे लिए इतने सारे व्यंजन, तो अपना अरेंजमेंट खुद कर लो। तो फिर क्या किया भगवान ने, उस व्यापारी को भेजा रामदास कपूर को, वो आया, उसकी जो नाव है चल पड़ी थी, उससे जो भी मुनाफा हुआ तो उससे उन्होंने मदन मोहन जी का मंदिर बनाया। तो अपना अरेंजमेंट खुद करते हैं भगवान। तो यहाँ पर कर्माबाई की खिचड़ी को मेन्यू में एंटर करा दिया जगन्नाथ जी ने। जगन्नाथ जी ऐसा नहीं है कि बड़े, अ, ऐसी मधुर मधुर लीलाएं करते हैं, वो करेक्ट भी करते हैं अपने भक्तों को। Jagannath Puri में तो करेक्ट करने का एक ही तरीका है जगन्नाथ जी का, सीधा आके झापड़ मारते हैं, झापड़ गुस्सा दुलती लात, यही चलता है यहाँ पे। यहाँ पे प्यार से नहीं बोला जाता कि ये कर लो ये मत करो, यहाँ सीधा बढ़िया से जवाब मिलता है करेक्शन के लिए। तो देखिए संसार में बड़ी भारी भारी चीजें हैं। सबसे, सबसे जो हार्डेस्ट सब्सटेंस क्या है संसार में? डायमंड। मगर डायमंड से भी हार्डेस्ट एक सब्सटेंस है, वो हमारा अहंकार, हमारा अपना गर्व, हमारी लाभ पूजा प्रतिष्ठा। तो इसको भेद पाना बड़ा मुश्किल है। प्रभुपाद जी बोलते हैं false ego is the last snare of Maya. False ego is the last snare of Maya. जैसे हमारा शरीर है, शरीर के अंदर हम बैठे हैं ना, तो दो प्रकार के शरीर हैं हमारे, एक है स्थूल शरीर और एक है सूक्ष्म शरीर। स्थूल शरीर किससे बना है? Earth, water, fire and ether. और हमारा सूक्ष्म शरीर किससे बना है? मन, बुद्धि, मिथ्या अहंकार।
Mind intelligence and false ego. तो कोई व्यक्ति क्या है, धीरे धीरे स्थूल शरीर से ऊपर उठ सकता है, है ना। जब आत्मा के स्तर पे आते हैं तो स्थूल शरीर से ऊपर उठ रहा है, धीरे धीरे सूक्ष्म शरीर से भी ऊपर उठ रहा है, अपने मन अपने बुद्धि से ऊपर उठ रहा है। अब वो क्या कर रहा है, शास्त्रों की बुद्धि का उपयोग कर रहा है, अपनी शार्प Intelligence से ना, अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं कर रहा, शास्त्रों से, भक्तों के द्वारा जो ली हुई बुद्धि है उससे वो भक्ति कर रहा है। मगर ये जो अहंकार है ये फिर भी नहीं जाता है। मतलब बड़े बड़े भक्त भी बन जाते हैं लोग, उसके बाद भी अपना अहंकार छोड़ नहीं पाते हैं। कई बार लोग बोलते हैं अरे देखो तीस साल से हम भक्ति में माला कर रहे हैं, कुछ हो ही नहीं रहा। हो इसलिए नहीं रहा क्योंकि अपने अहंकार को हम छोड़ नहीं रहे, वो अहंकार ऐसे अड़ा हुआ है। हमारे गुरु महाराज बोलते हैं, बोले कि एक भ-, जो, जो व्यक्ति है उसका जो वेट है उसका तो वेट पचास किलो है, मगर अहंकार का वेट है डेढ़ सौ किलो, इसलिए हम लोग झुक नहीं पाते हैं। इतना भारी बोझा लेके घूमते हैं अहंकार का, तो भगवान के सामने झुक नहीं पाते, भक्तों के सामने झुक नहीं पाते। मगर जगन्नाथ जी क्या करते हैं, इस गर्व का भंजन भी करते हैं। तो एक बार एक व्यापारी था, जगत सेठ उसका नाम था, वो जगन्नाथ जी के दर्शन करने आया। तो बड़े सारे उसके, अ, चेले चपाटे उसके साथ आ रहे हैं। तो पंडे से जब मिलता है, पंडा उसे दक्षिणा मांगते हैं। तो बोलते हैं दक्षिणा मांग रहे हो तुम मुझसे, लो कितनी दक्षिणा चाहिए? बोले जो आपकी इच्छा है जगन्नाथ जी की सेवा में। बोले लो एक लाख अशर्फियां मेरी तरफ से जगन्नाथ जी की सेवा में। पंडा ऐसे उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई, एक लाख अशर्फियां उस समय की, मतलब पूरा जो, जो, जो वहां पे मंडप है वो भर जाए अशर्फियों से। मगर जगत सेठ बोलता है इसके साथ एक कंडीशन है, एक लाख अशर्फियां तो है मगर उसको एक ही दिन में उपयोग करना है तुम्हें जगन्नाथ जी की सेवा में, नहीं तो वापस ले लूंगा। अब पुजारी खुश भी हो रहा है और दुखी भी हो रहा है कि एक लाख अशर्फियां आई भी हैं जगन्नाथ जी की सेवा में, मगर यूज कैसे करेंगे, है ना, क्या करें एक लाख अशर्फियों का। सपोज आपके पास कोई दे दे एक वन मिलियन रुपीस, क्या करेंगे उसका एक दिन में बताइए, है ना। मॉल चले जाएंगे ना, मॉल में भी कितना खरीद लेंगे आप, मॉल में आएंगे खरीद के, फिर वहाँ भी इतनी लंबी लाइन लगी होगी, करते करते ही आपके तीन चार पाँच घंटा लग जाएंगे, पहले पार्किंग में टाइम लगेगा दो घंटा, है ना, फिर इतनी सारी लाइट्स आएंगी, निकल गया आधा दिन निकल गया एक मॉल में जाने के लिए। कितना पैसा लगा लेंगे, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, खत्म। ऐसी करोड़ों रुपए एक दिन में खर्च करना है, it's a task. तो यहाँ पंडे को एक दिन में इतना, तो बोलता है मैं जगन्नाथ जी से पूछ के बताऊंगा जगन्नाथ जी को क्या पसंद है। तो जगन्नाथ जी को बताता है पुजारी, तो जगन्नाथ जी बोलते हैं ठीक है जी, अब टक्कर का जवाब टक्कर से मिलेगा उसको। तो जगन्नाथ जी बोलते हैं उसको बोलो कि मेरे को ना एक पान खिला दे। तो बोलता है राजा वो व्यापारी को पंडा कि पान खिला दे। तो राजा बोलता है दिमाग ठीक करो तुम, एक लाख अशर्फियों से क्या एक पान नहीं ले सकता? क्या बात करो तो? बोले सुन तो लो पूरा। जगन्नाथ जी बोला पान चाहिए, मगर पान के बीच में उनको जो हाथी है उसके सिर पे जो मणि होती है उसका चूरा करके उस पान में डाल के खिलाना है। तो गजमणि का जो चूरा है वो चाहिए। अच्छा, ये गजमणि कहाँ मिलती है? बोले हजारों लाखों हाथियों में से किसी एक हाथी में होती है गजमणि, तो जाके ढूंढिए उस गजमणि वाले हाथी को, फिर उसके हा-, हाथी के मस्तक से उस मणि को निकालिए, फिर मणि भी क्या वो डायमंड है, पहले उसको चूरा करके दिखाइए, फिर उसको भर के डालिए आइए पान में और लेके आइए। तो जैसे ही वो सुना, अ, व्यापारी ने, तो उसी समय प-, पंडे के चरणों में गिरता है और समझ गया कि जगन्नाथ जी ने मेरे अहंकार को चूर चूर कर दिया, भस्म कर दिया। कि मैं क्या सोचा कि जगन्नाथ जी को मैं खरीद लूँगा, वो जगन्नाथ जी जो हम मेरे को मेंटेन करते हैं, ये जो मेरी श्वास है अंदर बाहर हो रही है जगन्नाथ जी से हो रही है, ये जो धन एकत्रित हुआ है जगन्नाथ जी की कृपा है। हाँ, वो छप्पड़ फाड़ के देते हैं तो छप्पड़ फाड़ के ले भी सकते हैं। एक क्षण लगता है उनको सब ध्वस्त करने में, एक सुनामी आया, एक कोरोना आया, सब खत्म, कुछ नहीं हुआ। तो इस प्रकार वो समझ पाया कि जो जगन्नाथ जी है क्या है, गर्व भंजन करते हैं। तो ऐसी हमारे हृदय में भी ये गर्व का जो अनर्थ है ये चिमड़ा पड़ा है हमारे ऊपर, ऐसे पागल करके बैठा है हमें। हमारे अहंकार के कारण हम भक्तों को अपना नहीं मान पाते, बल्कि उनके साथ हम कंपटीशन करने लग जाते हैं, उनके साथ स्पर्धा करते हैं, द्वेष ईर्ष्या होने लग जाती है हमारी भक्तों के साथ। तो क्या करना चाहिए? जगन्नाथ जी के सामने जाना चाहिए और इच्छा व्यक्त करनी चाहिए, जगन्नाथ जी मेरा एकमात्र सहारा तो ये भक्ति है और इन भक्तों से मैं स्पर्धा कर रहा हूँ, इनके साथ ही द्वेष ईर्ष्या कर रहा हूँ, तो कैसे मैं भक्ति कर पाऊंगा? तो फिर जगन्नाथ जी क्या करेंगे? हमारे गर्व का भंजन करेंगे। जगन्नाथ स्वामी की। तो जगन्नाथ जी में कि जगन्नाथ जी के पास ऐसा नहीं कि केवल भूलोक के उनके, अ, भक्त आते हैं, ऊपर के लोगों के भी भक्त आते हैं। एक बार की बात है, एक पुजारी था, वो रात को जब शयन करा रहा था जगन्नाथ जी को, तो देखा कि एक बहुत ही बड़ा व्यक्ति, पैंतीस फीटा व्यक्ति, वो आया हुआ है, वो जगन्नाथ जी का दर्शन कर रहा है घूर घूर के। तो पुजारी पहले घबरा गया, मगर जगन्नाथ जी की रक्षा भी करनी है, अकेला पुजारी है, तो जाके बड़ी हिम्मत करके उससे पूछता है कि आप कौन हैं, क्या कर रहे हैं आप यहां पर? तो बोलता है, बोल मैं विभीषण। अच्छा तुम विभीषण हो तो मैं रावण हूं, बताओ कैसे हो विभीषण तुम, क्या कैसे मानूं मैं? तो क्या करते हैं विभीषण अपने हाथ का एक कंगन दे देते हैं, बोले लो। वो कंगन क्या एक टायर जैसा है ना, रथ का जैसे टायर होता है ना इतना बड़ा, वो कंगन देता है, उसको संभाल नहीं पा रहा वो, तो बाकी सारे पंडों को बुलाता है और संभालता है उसको। तो तब जाके पता लगता है कि जो देवी देवता हैं वो भी जगन्नाथ जी का दर्शन करने आते हैं। देखिए हमारे बाकी सारे जो मंदिर होते हैं ना, उनमें टाइमिंग्स हैं।
सुबह साढ़े चार बजे पट खुलेंगे, मंगल आरती होगी, फिर पट बंद हो जाएंगे, फिर दर्शन आरती होगी, फिर दोपहर तक दर्शन खुलेंगे, फिर दोपहर को बंद हो जाएंगे, फिर दर्शन खुलेंगे, फिर रात को फिर बंद हो जाएंगे। कि अब ठाकुर जी क्या कर रहे हैं? शयन कर रहे हैं, सो रहे हैं। मगर जगन्नाथ जी क्या है, उनको तो सोएंगे नहीं क्योंकि पलके नहीं है, सोने के लिए पलके चाहिए। तो दिन में जगन्नाथ जी सारे भक्तों को दर्शन देते हैं और अपने आप को एक्सटेंड करते रहते हैं और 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 जाके दो तीन घंटा जगन्नाथ जी का पट बंद होता है। मगर जब पट बंद होता है उसमें ऐसे नहीं कि जगन्नाथ जी शयन कर रहे हैं, उसमें भी क्या कर रहे हैं, अब भूलोक के निवासियों के लिए पट बंद हो गए हैं, अब ऊपर के लोगों के निवासियों के लिए, नीचे के लोगों के निवासियों के लिए वो पट खुल रहे हैं। तो देवी देवता लोग आते हैं, गंधर्व लोग आते हैं, अलग अलग लोगों के लोग आते हैं, वो उनको जगन्नाथ जी अपना दर्शन देते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स दर्शन है जगन्नाथ जी के। तो यहाँ विभीषण भी आए जगन्नाथ जी के दर्शन करने के लिए, इंद्र भी आए थे दर्शन करने के लिए। इंद्र आए दर्शन करने के लिए और दर्शन करने के बाद वहां पे उनका मन लग गया। बाहर तो मार्केट है आनंद बाजार, वहां से जाए बिना आगे पूरा दर्शन पूरा नहीं होता, तो अटक गए वहां पे। वहां पे प्रसाद पा रहे हैं तो इतना सुंदर प्रसाद लगा, वो बोले वहां पे तो सारे व्यंजन मिलते हैं हमें स्वर्ग लोक में, मगर वो आनंद नहीं है। ये जो यहाँ की खिचड़ी खा के आनंद है, यहाँ जो दाल भात है, जो दालमा है, उसका अलग ही टेस्ट है, वो तो दिव्य है ना। वहाँ तो बड़े सारे सोमरस मिलते हैं, बड़े सारे व्यंजन मिलते हैं, मगर सब नीरस हैं। है तो वो रस, सोमरस है, मगर नीरस है, कुछ आनंद नहीं उसमें। ना ना यत्र वैकुंठ कथा सुदापका, ना साधवो भागवतस्तदाशया। तो इंद्र और सारे देवी देवता बोलते हैं ना यत्र वैकुंठ कथा सुदापका, ऐसे देवलोकों में रहने का क्या फायदा जहां पर वैकुंठ जैसी जो भ्रांतियां नहीं हैं, जहां पे हरि नाम की नदियां नहीं बहती हैं, जहां पे भगवान की कथाओं की नदियां नहीं बहती हैं, जहां पे साधु लोग नहीं हैं जो सब कुछ पुण्य कर देते हैं, सौभाग्यशाली बना देते हैं सबको। ऐसे इंद्रलोक देवलोक में रहने का क्या फायदा। ना यत्र यज्ञेश मखा महोत्सवा सुरेश लोको अपि न सवी सेव्यताम। ऐसे सुरेश लोकों में, ऐसे स्वर्ग लोकों में रहने का क्या फायदा है। इसलिए भक्त लोग कभी इच्छा नहीं करते कि उनको ऊपर का लोक मिले। कई बार हम बोलते हैं देखो जी स्वर्ग सिधार गए, अरे स्वर्ग नहीं गए, नरक गए वो, क्योंकि स्वर्ग में नरक ही है। क्या है वहां पर, स्वर्ग में क्या है ना, वहां पे बड़ी सारी अप्सराएं हैं ना, मेनका है, रंबा है, थोड़ा नृत्य करने, ये क्या मजा है वहां पर। तो आप पुण्य करके स्वर्ग में गए और स्वर्ग में क्या अर्जित कर रहे हैं, पाप अर्जित कर रहे हैं। तो ये तो क्या हुआ, ये तो वैसे ही है कि जो मीठी गोली है उसके अंदर जो पॉइजन है वो छुपा हुआ है, शुगर कोटेड पॉइजन है ये, ऊपर के लोकों में जाना। तो वो लोग भी यहाँ पे लाइन लगा के खड़े होते हैं कि कब हमें मौका मिलेगा भूलोक में जाने का और हम ठाकुर जी का दर्शन करेंगे, हम ब्रज का दर्शन करेंगे, हम जगन्नाथ जी का दर्शन करेंगे। तो वहां पे एक पंडा था जिसके पास इंद्र गए थे प्रसाद को लेने के लिए। अब बाद में पंडे ने पैसा मांगा, बोले अब यहाँ की इंडियन करेंसी तो है नहीं मेरे पास, क्या लाऊं, मेरे पास कुछ है नहीं देने को। तो बोले बिना पैसे लिए तो जाने दूंगा। बोले फिर इंद्र को अपनी जो पोजीशन है रिवील करनी पड़ी, मैं इंद्रदेव हूं, मैं देवताओं का राजा हूं। बोले पट है ना, सारे राजा लोग यहीं पे आ रहे हैं, पैसा दे। तो फिर इंद्र बोलते हैं चिंता मत करो, मैं बताता हूं, मैं प्रूव करता हूं मैं इंद्र हूं। इंद्र का काम क्या है? वर्षा करना। तो देखो अभी मैं वर्षा कराता हूं। तो बोलो कहाँ वर्षा करनी है? बोले यहाँ हमारे आनंद बाजार में बड़ी गर्मी लग रही है, समर्स का टाइम है, यहाँ पे वर्षा करो। तो इंद्रदेव उसी समय अपना रेगुलेटर घुमाते हैं, वर्षा हो जाती। तो ना जगन्नाथ मंदिर में वर्षा हो रही है, ना पुरी में कहीं और वर्षा हो रही है, केवल आनंद बाजार में पानी गिर रहा है। तो जो पंडा था, मेघ मल्ला पंडा, वो जान गया कि तो इंद्रदेव है। बोले ऐसे नहीं जाने दूंगा, है ना, तो कुछ मुझे सिद्धि दे के जाओ। तो फिर इंद्र खुद से प्रसन्न होकर क्या करते हैं, उनको सिद्धि देते हैं कि अब से तुम जब भी इच्छा करोगे वर्षा होने की तो मुझे आना पड़ेगा, क्योंकि मैं तुम्हारा दास हूँ, तुम्हारी से, से तुमसे सेवा स्वीकार करिए। तो इंद्र चले गए। तो इंद्र यहाँ जगन्नाथपुरी में एक स्थान है जिसका नाम है स्वर्ग द्वार। वैसे शमशान घाट है, मगर बताया जाता है कि जो भी इस शमशान में जिसका शरीर जलाया जाता है उसको स्वर्गलोक प्राप्त होता है। तो वहीं से इंद्र आते जाते हैं। तो बार बार अब इंद्र आते थे और प्रसाद पाते थे। तो अब ये जो बात है वहाँ के राजा को पता लग गई। तो राजा ने क्या किया, उस उस पंडे को एक जो वहाँ का आनंद बाजार का पंडा था जिसके पास इंद्र आया था, उसको एक बहुत ऊंचा स्थान दे दिया कि जब भी वर्षा की आवश्यकता होगी सब लोग जाएंगे इस पंडे के पास और इस पंडे से आराधना करेंगे, और ये पंडा इंद्र की आराधना करेगा, इंद्र भगवान की आराधना करेंगे, और उससे क्या होगा, यहाँ पर वर्षा होगी। अन्नाद भवंती भूतानि पर्जन्यात् अन्न संभवा, है ना। हम सब लोग किस पे निर्भर हैं? अन्न पे निर्भर हैं। अन्न कहाँ से आता है? वर्षा से आता है। वर्षा कहाँ से आती है? जब अपने नियत कर्म है उनको किया जाता है। तो जब नियत कर्म क्या है? कर्मापि एकम तस्य देवस्य सेवा, कि जब भगवान की आराधना होती है तो वो हमारा नियत कर्म है। That means हमें अलग से कोई देवी देवताओं की पूजा अर्चना के करने की आवश्यकता नहीं है। वर्षा प्राप्ति के लिए, स्वस्थ शरीर के लिए हमें क्या करना है? केवल और केवल भगवान की आराधना करनी है। वो हमारा नियत कार्य है। उससे क्या होगा? सारे देवी देवता प्रसन्न होंगे और सारे देवी देवता अपनी ब्लेसिंग्स हम सबके ऊपर देंगे। जगन्नाथ स्वामी की।
हरे कृष्णा। ठीक है, तो अब प्रसाद लीला भी सुन लेते हैं जगन्नाथ जी की ना। तो प्रसाद की लीला तो यही है कि प्रसाद पाने से ही आनंद मिलता है। तो अभी हम सब लोग चलते हैं जगन्नाथ जी का प्रसाद पाने के लिए, जगन्नाथ स्वामी की। तो ऐसी बहुत सारी कथाएं हैं, बड़े सारे भक्तों ने, बड़े सारे आचार्यों ने, अ, ये सब लीलाओं का वर्णन किया है। इस ग्रेस सर्वसाक्षी प्रभु जी की, की बुक है, वो आप पढ़ सकते हैं जगन्नाथ जी के ऊपर। हिज होलीनेस भक्ति पुरुषोत्तम स्वामी महाराज की बुक है श्री क्षेत्र परिक्रमा, अ, उसमें भी वर्णन है। साथ में हिज होलीनेस भक्ति पुरुषोत्तम महाराज की बुक है, अ, लॉर्ड जगन्नाथ इन मायापुर, राजापुर। तो जो जगन्नाथ जी का फल, जो दर्शन का फल जगन्नाथपुरी में मिलता है, वही सेम फल आपको मायापुर में भी मिल जाएगा, क्योंकि जो सारे स्थान जगन्नाथपुर में है वही सारे तीर्थ स्थान मायापुर में भी हैं, वही सारे तीर्थ स्थान ब्रज में भी हैं। तो इसलिए नवद्वीप में भी जगन्नाथपुरी है, तो वहाँ पे दर्शन करेंगे तो यही फल मिलेगा। तो वहाँ पे भी एक्टिव जगन्नाथ जी हैं, बड़ी सारी लीलाएं वो करते हैं। अ, एक लीला आप आपको सुना देते हैं जाते जाते, अ, राजापुर के। तो वहाँ पे <clears throat> जो हमारा राजापुर का मंदिर है वो एक मुस्लिम एरिया में है, सब मुसलमान लोग हैं वहाँ पे। तो जब मंदिर की स्थापना हुई, मंदिर तो बहुत पुरातन है, मगर जब इस्कॉन को हैंड ओवर हुआ तो भक्त लोग क्या करते हैं ना, भक्त लोग जाके कीर्तन करते हैं एरिया में, सबको हरि नाम देते हैं, उनको सुकृति देते हैं, उनको भक्ति देते हैं, प्रसाद देते हैं। तो ऐसे ही भक्त लोग जा रहे थे कीर्तन करते हुए, साथ में प्रसाद लेके जा रहे थे। तो एक वहाँ मुसलमान व्यक्ति था, उसको प्रसाद दिया और उसने क्या किया, वापस फेंक दिया प्रसाद। बोले मैं नहीं लूंगा ये प्रसाद, ये प्रसाद क्या है, ये हराम है, तुम लोग हमें परिवर्तित करना चाहते हो, ये स्वीकार नहीं करूंगा। तो भक्त को बड़ा ही, अ, अ, महसूस हुआ, बहुत ही फील हुआ उसको कि जगन्नाथ जी का प्रसाद का इतना अनादर हुआ। तो उसको ऐसे लग रहा था कि मैंने अपराध कर दिया उसको प्रसाद देके। तो पूरा दिन बीत गया। अगले दिन सुबह जब मंगल आरती हो रही है तो, अ, एक व्यक्ति आता है और जोर से चिल्ला रहा है, मुझे प्रसाद दो, मुझे प्रसाद दो, मुझे प्रसाद दो। पुजारी बोलता है, श्श्श, अभी आरती हो रही है ना, बाद में प्रसाद मिलेगा, मंगल आरती के बाद प्रसाद मिलेगा। और फिर जब लाइट जलती है मंगल आरती के बाद, तो पुजारी देखता है कि सामने तो वही व्यक्ति है जिसको मैंने कल प्रसाद दिया था, और ये प्रसाद का अनादर करके आज फिर प्रसाद मांग रहा है। बोले आज फिर गिरेगा क्या, कल तेरे को प्रसाद दिया था तूने लिया नहीं। बोले नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं गिरूंगा नहीं, उस प्रसाद को पाऊंगा। बोले हुआ क्या तेरे साथ, सुबह सुबह तू आ गया या प्रसाद मांगने के लिए? बोले क्या बताऊं, कल जब मैंने वो प्रसाद फेंका था, रात को जब मैं सो रहा था तो ये काले वाला व्यक्ति मेरे ऊपर आ गया, सॉरी ये सफेद वाला व्यक्ति मेरे ऊपर आ गया और जोर जोर से मुझे चांटे मार रहा है, घूसे मार रहा है और जोर जोर से चिल्ला रहा है। बोले तूने, तूने मेरे भाई का प्रसाद फेंका है, तेरे को छोड़ूंगा नहीं। और दे दनादन मारी जा रहा है, दे दनादन मारी जा रहा है। मैं देख रहा हूं कोई आया आसपास, कोई आसपास, कोई बचाएगा मुझे, बचाओ बचाओ। तो सामने देखा एक, हाँ एक येलो साड़ी वाली एक स्त्री है। मुझे लगा आशा की किरण आ गई है मेरे पास, मैं उसको गुहार लगा रहा हूं, मुझे बचाओ मुझे बचाओ। वो बोलती और मारो इसको, और मारो और मारो।
मेरे भाई का प्रसाद इसने फेंका, मैं देख रहा हूँ कोई और बचाएगा, ये तो सारा गुट आ गया, गैंग आ गया मुझे मारने को। तो दूर से एक व्यक्ति दिखा, वो काले रंग का है और मुस्कुरा रहा है। तो उसको गुहार लगाई, तब जाके उसने अपने भाई बहन को शांत किया, बोले माफ़ करो। फिर ये जो सफ़ेद वाला है बलराम, इसने मुझे बोला कि कल सुबह जैसे ही मेरा पट खुलेगा मेरे भाई के मंदिर का, सबसे पहले क्या करना है तुम्हें, प्रसाद पाना है। जगन्नाथ महाप्रसाद की, जगन्नाथ स्वामी की, श्री जगन्नाथपुरी धाम की, संवेद गौर भक्त वृंद की, श्रील प्रभुपाद की। हरे कृष्णा।